Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA for COMPETITIVE EXAMINATIONS and I am Piyush. तो आपको पता ही होगा जैसा कि हम अपने सेशंस में कवर कर रहे हैं ट्रिग्नोमेट्री स्पेशल को, और इसमें हमने अभी तक ट्रिग्नोमेट्री स्पेशल जो हमारे सेशंस चल रहे हैं इसमें अभी तक हमने cgl 2019 का जो आपका टीयर 1 का एग्जामिनेशन है मार्च 2020 में ये आपका कंडक्ट हुआ था। इसमें आपके जितने भी ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चंस आए हुए हैं वो मैंने कवर करा दिए हैं आपको। इसके अलावा cgl 2019 के तो मैंने टॉपिक वाइज में आपको ज्योमेट्री भी करा रखी है, मेंसुरेशन भी करा रखी है, इसके अलावा अलजेब्रा भी करा रखी है, ठीक है। अब ये ट्रिग्नोमेट्री स्पेशल सेशन है, इसमें हम क्या क्या कर चुके हैं, cgl के तो कर ही चुके हैं। इसके अलावा मैंने आपको सीपीओ के भी कुछ क्वेश्चंस कराने की कोशिश करी है, कुछ क्या सीपीओ के 2019 वाला जो एग्जामिनेशन है जो आपका दिसंबर 2019 में कंडक्ट हुआ था, ठीक है, इसके मैंने आपको सारे क्वेश्चंस कराने सीरीज चला रहा हूँ और इसमें हमने कुछ क्वेश्चंस कर भी लिए हैं। और आज की जो आज की आपकी क्लास होगी इसमें हम सारे के सारे क्वेश्चंस को कवर कर लेंगे जो आपके ट्रिग्नोमेट्री के बेसिक क्वेश्चंस हैं, मतलब जो आपके आइडेंटिटी से रिलेटेड क्वेश्चन वगैरह हैं। इसके अलावा आपका हाइट एंड डिस्टेंस हो गया, तो हाइट एंड डिस्टेंस हम अभी कवर करेंगे आपका नेक्स्ट वाली वीडियो में। उसमें मैं आपको एक ही वीडियो में सारे के सारे क्वेश्चंस करा दूंगा। उसमें एक्चुअली में जो पहला वाला क्वेश्चन है ना, जो शिफ्ट 1 में आपका क्वेश्चन आया है, मतलब उसे देख के बड़ा ही मुझे अच्छा लगा और उसे देख के बड़ी गुड सी फीलिंग आई, ठीक है। तो उस क्वेश्चन को बड़े आराम से समझेंगे और जो मुझे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट वगैरह देने हैं वो सारे वहाँ पर मैं दूंगा आपको, और फिर वहाँ पर हम सारे के सारे हाइट एंड डिस्टेंस वाले क्वेश्चन कर लेंगे, ठीक है। तो ये आपका फिर सीपीओ 2019 की कहानी भी खत्म हो जाएगी। अब मुझे ज़रा आप एक बार कमेंट सेक्शन में ये बता दो कि इसके बाद अब कौन से जो पेपर है उनकी ट्रिग्नोमेट्री उठाई जाए, या फिर इसके अलावा मैं आपको ये छोड़ करके cgl 2019 की आपकी मैं ज्योमेट्री करा चुका हूँ, तो ज्योमेट्री के ऊपर फिर से कुछ और मज़ेदार क्वेश्चंस कराए जाएँ। और इसमें आपके सीपीओ के क्वेश्चंस हो गए, cgl टीयर 2 के क्वेश्चंस हो गए, और 2018 का टीयर 2 हो गया, 2017 का टीयर 1 टीयर 2 हो गया है ना, जिसमें कि आपकी ज्योमेट्री से और अलजेब्रा से भी और ट्रिग्नोमेट्री से भी आपके कुछ अच्छे क्वेश्चंस आए हुए थे एडवांस मैथ के, ठीक है, 2017 में, और आपके अर्थमेटिक्स से अच्छे क्वेश्चंस आए हुए थे 2018 में। तो ये दोनों ईयर के आपके कराए जाए, क्या कराया जाए, कैसा, वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, उसी हिसाब से हम जो है आगे कर रहे होंगे। क्लियर है? चलो भाई, I hope कि आप लोग बढ़िया से पढ़ रहे होंगे एंड आपकी हेल्थ वगैरह बढ़िया होगी। तो आज के सेशन को शुरू कर लेते हैं फटाफट से। Cosec theta equal to 1.25। Then हमसे यहाँ पर पूछा जा रहा है, गिवन आपको यहाँ पर एक इक्वेशन दे रखी है, इसकी वैल्यू हमसे पूछी जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने देखा 1.25, तो मुझे देखते ही यहाँ पर समझ में आ गया। यहाँ पर इसका अगर मैं फ्रैक्शन में लिखना चाहूँ तो क्या लिखूंगा, इसको 5/4 लिखूंगा, बोलो हाँ कि नहीं। और मुझे पता है जो कॉसेक थीटा होता है वो क्या होता है, हाइपोटेनस अपॉन का परपेंडिकुलर, यानी कि ये जो 5 है ये अपना हाइपोटेनस हो जाएगा और ये 4 अपना परपेंडिकुलर हो जाएगा। क्लियर है? तो यहाँ से अपना जो बेस है ना वो कितना हो जाएगा, 3 हो जाएगा, क्योंकि मुझे पता है 3 4 5 क्या होते हैं आपके पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स होते हैं। अब देखो ये तो आपका इजी सा था, 3 4 5 सभी को पता होता है ट्रिपलेट्स होते हैं, लेकिन आपको यहाँ पर और भी जो इंपॉर्टेंट आपके ट्रिपलेट्स हैं इंपॉर्टेंट वाले वो भी आपको याद होने चाहिए। अगर आप मुझे बताना नहीं तो मैं आपको एक बार पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स के ऊपर ना एक स्पेशल क्लास करा दूंगा, अगर आपको उसकी ज़रूरत है तो एक बार कमेंट सेक्शन में बता देना, नहीं तो आपको याद होंगे तो बहुत बढ़िया है ऑलरेडी, ठीक है, कोई दिक्कत है नहीं वहाँ पे। अब हम फटाफट से क्या करते हैं, यहाँ पर हम वैल्यूज़ को डालना शुरू करते हैं। एक बार मैं कलर को चेंज कर लेता हूँ जिससे कि आपको देखने में कोई परेशानी ना हो। देखो अब ये हो जाएगा आपका फोर इंटू में परपेंडिकुलर अपॉन का बेस, क्योंकि टेन थीटा क्या होता है अपना पी अपॉन बी होता है, तो ये हो जाएगा फोर इंटू में फोर बाई थ्री माइनस का फाइव इंटू में बेस अपॉन हाइपोटेनस यानी कि थ्री अपॉन में फाइव और ये प्लस का वन हो जाएगा। इसके बाद अगर मैं अपॉन में देखता हूँ तो अपॉन में हो जाएगा हाइपोटेनस अपॉन का बेस यानी कि आपका फाइव बाई थ्री प्लस का फोर इंटू में थ्री बाई फोर और अपना ये माइनस का वन। क्लियर है सभी को समझ में आ रहा है? कोई दिक्कत परेशानी हो तो अपनी दिक्कत परेशानी कमेंट सेक्शन में डाल दिया करो, ठीक है। ये फोर से फोर कैंसिल, फाइव से फाइव कैंसिल, अगर मैं इसका एलसीएम ले लेता हूँ तो ये एलसीएम इसका थ्री आ जाएगा और ये सिक्सटीन माइनस का कितना हो जाएगा, ये बनेगा आपका टू और थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा, ठीक है। अपॉन में अगर मैं बोलता हूँ तो अपॉन में आ जाएगा अगेन आपका एलसीएम थ्री और यहाँ पर हो जाएगा फाइव प्लस का आपका ये कितना हो जाएगा भाई, फाइव प्लस का सिक्स हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि थ्री टू जा कितना माइनस सॉरी माइनस का सॉरी प्लस का सिक्स होगा, ठीक है। तो फाइव प्लस का सिक्स हो जाएगा नीचे आपका, यहाँ से थ्री से थ्री आपका कैंसिल आउट हो जाएगा और ये सिक्सटीन माइनस का सिक्स कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा। अपॉन में सिक्स प्लस का फाइव कितना निकल के आ जाएगा, इलेवन निकल के आ जाएगा, यानी कि हमारा जो आंसर है वो टेन बाई इलेवन हो जाएगा, जो अपना ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर गिवन है। क्लियर है सभी को समझ में आ गया, कोई दिक्कत है नहीं। बस ये छोटा सा आपको दे रखा था वन पॉइंट टू फाइव, इसी को आपको सिंप्लीफाई करना था। क्लियर है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं आपका, ये रहा आपके सामने नेक्स्ट वाला क्वेश्चन। अच्छा ये तो अपना हाइट एंड डिस्टेंस का हो गया, इसे हम अगली वाली क्लास में कर रहे होंगे, ठीक है। हाइट एंड डिस्टेंस वाले क्वेश्चन हम बाद में करेंगे। अब देखो ये रहा आपके सामने अगला क्वेश्चन। यहाँ पर अब अगेन इजी सा क्वेश्चन आ गया, ये sine theta minus cos theta equal to zero दे रखा है और हमें थीटा भी यहाँ पर बाउंड कर दिया, थीटा आपका जीरो से नाइन्टी के बीच में ही रहेगा, यानी कि आपका जो क्वाड्रेंट है ना वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही सारी की सारी चीज़ें चल रही होंगी। तो यहाँ पर आपका ये कितना हो जाएगा, sine theta equal to cos theta हो जाना चाहिए। और ऐसी पॉसिबिलिटी किस केस में, ओनली जब हमारा थीटा कितना हो जाए 45 डिग्री, यहाँ पर अपना थीटा निकल के आ जाए। क्लियर है सभी को समझ में आ रहा है। तो यहाँ पर अपना थीटा हो गया 45 डिग्री, तो अगर मैं यहाँ पर आपकी वैल्यूज़ डाल देता हूँ तो ये कितना हो जाएगा, साइन आपका 45 होता है वन बाई रूट टू, इसकी वैल्यू वन बाई इसकी होल पावर फोर, और अगेन आपका कॉस का कॉस 45 डिग्री भी वन बाई रूट टू होता है, तो मैं सीधा टू इंटू करा देता हूँ। कोई दिक्कत परेशानी यहाँ पर किसी को हो रही हो तो बताएं जरा, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका टू इंटू में वन अपॉन का रूट टू का होल स्क्वायर कितना होगा टू, और टू का होल स्क्वायर अगर हम फिर से कर देते हैं कितना हो जाएगा फोर हो जाएगा। क्लियर है। तो ये टू से आपका कैंसिल आउट हो जाएगा टू टाइम्स और अपना आंसर आ जाएगा कितना वन बाई टू। क्लियर है। तो ये वन बाई टू आपका अगेन ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया सभी को, कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं। ये रहा आपके सामने फिर से अगला क्वेश्चन, छोटा सा क्वेश्चन है अगेन ये आपका। देखो अब यहाँ पर क्या है, ये है साइन, ये आपको दे रखा है root two of sine sixty minus alpha equal to one, यानी कि आपका जो साइन सिक्सटी माइनस अल्फा है ना वो इक्वल टू में किसके है, वन अपॉन रूट टू, यानी कि साइन फोर्टी फाइव डिग्री के है। क्लियर है इतनी सी बात। तो यहाँ से आपका जो अल्फा है कितना निकल के आ जाएगा, अल्फा निकल के आ जाएगा फिफ्टीन डिग्री। तो भैया पता नहीं अब ये क्वेश्चन पूछने का क्या तुक बनता है यहाँ पे आपका, सीधा सीधा तो आंसर आ गया। अब इसके अलावा कुछ और ही पूछ लेते, कम से कम ये तो पूछ लेते हैं कि भाई साइन फोर थीटा प्लस का टेन फोर थीटा की वैल्यू कितनी होगी। खैर क्या कर सकते हैं। देखो भाई अगले क्वेश्चन पर इसका ऑप्शन नंबर आपका सी जो है राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, ये रहा आपके सामने अगला क्वेश्चन, ये अगेन आपका हाइट एंड डिस्टेंस का आ गया था। सीपीओ में आपके हाइट एंड डिस्टेंस क्वेश्चन ज़्यादा आए हुए हैं और बढ़िया लेवल के आए हैं, ऐसा नहीं है कि लल्लू चप्पू लेवल के आए हुए हों, ठीक है। तो बढ़िया लेवल के क्वेश्चन, तो कल बिल्कुल रेडी रहना। सेशन थोड़ा कल का बड़ा ही होगा ये वाला सेशन, और जो आज का है ना ये सेशन थोड़ा छोटा ही हो सकता है, क्योंकि एक्चुअली मैं ना ये सारे सारे क्वेश्चन मैं सोच रहा था कल वाली क्लास एक साथ, लेकिन वो हो नहीं पाया। आपको पता ही एक्चुअली में थोड़ा काफ़ी बहुत ज़्यादा हेक्टिक शेड्यूल हो जाता है। आपको लगता होगा कि सर ये तो मतलब आपके सेशन तो बस थर्टी फोर्टी मिनट्स के ही रहते हैं, इसमें आपको क्या हेक्टिक होता है, तो हेक्टिक होता है। अभी किसी और दिन बात करते हैं इसके बारे में, ठीक है। लेकिन फिलहाल अभी अपने क्वेश्चन पर फोकस करेंगे। तो ये देखो अपने सामने ये रहा क्वेश्चन कि the value of tan square forty eight degree minus का cosec square forty two degree cosec forty sixty seven plus theta, then आपका माइनस का सेक ट्वेंटी थ्री माइनस थीटा, ठीक है। तो ये हमें वैल्यू फाइंड आउट करनी है। आप फटाफट से देखो, आप जरा मैंने आपको बताया हुआ है ना कि कभी भी अपना जो टेन थीटा होता है वो टेन नाइन्टी माइनस थीटा है। Let's say tan theta equal to में किसके होगा, कॉट नाइन्टी माइनस थीटा के, ठीक है। और इसका वाइस वर्सा भी आपका सेम वाइस वर्सा भी ट्रू होता है, ठीक है। इसी तरीके से अगर मैं बात करता हूँ तो sine theta, sine theta equal to हो जाएगा आपका कॉस नाइन्टी माइनस थीटा, कोई दिक्कत परेशानी है नहीं यहाँ पे। और इसी तरीके से आपका जो कॉसेक थीटा है वो आपका सेक थीटा के साथ इंटरचेंज होता रहता है, किसके साथ, सेक थीटा के साथ, यानी कि ये हो जाएगा आपका sec ninety minus theta. Clear है। तो यहाँ पर कोई परेशानी इस टेबल में आपको कोई परेशानी नहीं है। अब देखो जरा इस क्वेश्चन को बड़े ध्यान से, तो ये आपके सामने टेन स्क्वायर फोर्टी एट डिग्री लिखा हुआ है, तो मैं इसको क्या कॉट स्क्वायर फोर्टी टू डिग्री लिख सकता हूँ? बोलो हाँ, क्लियर है ना, लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता हूँ, ठीक है। अब आपके सामने आगे क्या है, ये cosec square forty two degree, cosec square forty two degree, clear है। अब देखो आपको पता होगा कॉस स्क्वायर थीटा माइनस का sorry cosec square theta minus का कॉट स्क्वायर थीटा कितना होता है आपका वन होता है। यानी कि अगर मैं cot square theta minus cosec square theta की बात करूं तो ये कितना हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, बोलो हाँ, क्लियर है। तो इसकी वैल्यू अपनी यहाँ पर कितनी निकल के आ जाएगी, इसको अगर मैं हटा के लिखना चाहूँ माइनस वन लिख दूंगा, समझ में आ गया। अब अगर मैं यहाँ पर एक बार दूसरे पेन का यूज़ करता हूँ, देखो ये आपके सामने क्या है कॉसेक, ये आपके सामने सिक्सटी सेवन प्लस थीटा लिखा हुआ है, फिर ये सेक ट्वेंटी थ्री माइनस थीटा लिखा हुआ है। अब जरा आप इन दोनों को ऐड करो, इन दोनों के थीटा को, तो ये थीटा से थीटा कैंसिल हो जाएगा और ये सिक्सटी सेवन प्लस ट्वेंटी थ्री कितना आ जाएगा, नाइन्टी डिग्री। यानी कि ये दोनों जो एंगल्स है ना, इन दोनों का सम कितना है, नाइन्टी डिग्री है। तो ये जो आपका कॉसेक सिक्सटी सेवन प्लस theta है, इसको क्या मैं सेक ट्वेंटी थ्री माइनस थीटा लिख सकता हूँ, बोलो हाँ, क्लियर है ना, लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता हूँ। इसके आगे आपका माइनस का ट्वेंटी थ्री माइनस थीटा है ही सही, तो अब ये दोनों क्या करेंगे, कैंसिल आउट हो जाएंगे, यानी कि इसने तो अपने को दे दिया पूरा का पूरा जीरो और इसने हमें दिया हुआ है माइनस का वन, तो अपना आंसर कितना हो जाएगा, माइनस का वन अपना यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी है। क्लियर है, समझ में आ गया सभी को, कोई दिक्कत परेशानी हुई क्या, नहीं हुई होगी, पता है मुझे क्योंकि पढ़ किससे रहे हो। हाँ भाई चलो खैर अगले क्वेश्चन पर आते हैं, कभी खुद की भी थोड़ी सी बड़ाई कर लेनी चाहिए, ठीक है। चलो खैर ये देखो अपने सामने ये रहा अगला क्वेश्चन, ये अगला क्वेश्चन नहीं है तो ये सेम क्वेश्चन है। देखो अगले पे आते हैं तो ये रहा आपके सामने अगला क्वेश्चन। फटाफट से इस क्वेश्चन को ट्राई करो और ठीक ठाक क्वेश्चन ही लग रहा है ये, ज़्यादा कुछ इसमें वैसे क्वेश्चन में इस वाले क्वेश्चन में भी नहीं है, देख लो एक बार। ये क्या आपका three times of cot square theta minus का cos square theta equal to में वन माइनस का साइन स्क्वायर थीटा दे रखा है। अब मुझे पता है वन माइनस का साइन स्क्वायर थीटा कितना होता है भाई, कॉस स्क्वायर थीटा होता है, क्लियर है। अब यहाँ से अगर मैं इसको आ, लिखता हूँ तो ये हो जाएगा three cot square theta equal to में one minus sine square theta को मैंने लिख दिया कॉस स्क्वायर थीटा, और यहाँ से आपका माइनस का थ्री कॉस स्क्वायर थीटा को मैंने आर एच एस में भेजा तो ये हो गया यहाँ पर आकर के प्लस का थ्री कॉस स्क्वायर थीटा, और इनका रिजल्टेंट आ गया ये आपका four times of cos square theta. कोई दिक्कत परेशानी हुई क्या? नहीं हुई होगी, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं आपका निकालता हूँ, अब देखो यहाँ से आपको सेम सेम दो चीज़ें पता चल जाएंगी। अगर आप यहाँ पे थोड़ा सा ऑब्जर्व करोगे तो आप यहाँ से सीधा सीधा जो थीटा है वो भी फाइंड आउट कर सकते हो। आप यहाँ पे देख रहे हो कि three times of cot square theta equal to में four times of cos square theta है, यानी कि यहाँ पर आपकी value theta equal to forty five degree तो वैलिड हो नहीं सकती है। देखो थीटा आपका जीरो से नाइन्टी के बीच में है, क्लियर है, यानी कि थर्टी पॉसिबिलिटी है, फोर्टी फाइव पॉसिबिलिटी है और सिक्सटी पॉसिबिलिटी में है। तो फोर्टी फाइव डिग्री तो पिक्चर से बाहर हो गया, क्योंकि पता है फोर्टी फाइव डिग्री आपका वन अपॉन रूट टू हो जाएगा और ये आपको वन बाई टू दे देगा और यहाँ से आपका ये थ्री आ जाएगा, क्लियर है। तो ये अपना काम बनेगा नहीं। अगर मैं थर्टी रखता हूँ तो मुझे पता है कि कॉस थर्टी में क्या हो जाता है, कॉस थर्टी में ये वैल्यू होती है आपकी रूट थ्री बाई टू, और जबकि कॉट थर्टी की वैल्यू होती है आपकी रूट थ्री, तो ये अपना बड़ा आ जाएगा और ये छोटा आ जाएगा, फिर कोई फ़ायदा निकलेगा नहीं। और सिक्सटी डिग्री में मुझे पता है सिक्सटी डिग्री अगर मैं रखता हूँ ना तो कॉस थीटा हो जाएगा वन बाई टू, यानी कि फोर इंटू में वन बाई फोर, और कॉट सिक्सटी होता है आपका root one by root three, तो ये हो जाएगा रूट थ्री अपॉन का वन अपॉन रूट थ्री का होल स्क्वायर कितना, तो वन बाई थ्री। थ्री से थ्री कैंसिल आउट, फोर से four cancel out, one equal to one आ गया, मतलब पिक्चर में अपना जो सिक्सटी डिग्री है ना ये अपना बिल्कुल फिट काम कर गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप ऑब्जर्व भी कर सकते हो, नहीं तो अगर इसको खोल के देखना है तो खोल के देख लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, इसको मैं खोल के भी दिखा देता हूँ। देखो एक बार ये हो जाएगा आपका कॉट स्क्वायर थीटा के प्लेस पर मैं आपके सामने लिखता हूँ कितना, तो कॉस स्क्वायर थीटा अपॉन का sine square theta equal to में वही कितना हो जाएगा four times of cos square theta. Cos square theta से कॉस स्क्वायर थीटा कैंसिल, तो यहाँ से आपका जो साइन स्क्वायर थीटा है ना, क्या है भाई साइन स्क्वायर थीटा, ये इक्वल टू में किसके आ जाएगा, बोलो फटाफट से जरा मुझे। हाँ भाई ये इक्वल टू आपका आ जाएगा sine square theta equal to में आ जाएगा ये आपका थ्री बाई फोर के, क्लियर है, किसके आ जाएगा थ्री बाई फोर के। तो साइन थीटा कितने के इक्वल आ जाएगा, sine theta equal to root three by two के इक्वल आ जाएगा, जहां से मुझे पता चल जाएगा थीटा कितना हो जाएगा सिक्सटी डिग्री अपना यहाँ से निकल के आ जाएगा, क्लियर है। तो आप अगर ऑब्जर्व करके निकालोगे तो ये वाला मेथड अपना सबसे बढ़िया रहता है, क्योंकि आप धीरे धीरे जब क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने लगते हो ना तो ये सारी चीज़ें आपके माइंड में अपने आप स्ट्राइक होने लगेंगी, क्लियर है। चलो खैर थीटा इक्वल टू अपना कितना आ गया सिक्सटी डिग्री आ गया, ऑप्शन नंबर सी जो है अपना यहाँ पर राइट आंसर हो गया। मुझे ये बात थोड़ी सी हजम नहीं हुई कि इन्होंने यहाँ पर कोई इक्वेशन की वैल्यू क्यों नहीं पूछी, डायरेक्ट डायरेक्ट थीटा पूछ रहे हैं, मतलब ये तो मुझे ही नहीं आ रहा कुछ, ठीक है। खैर कोई बात नहीं, अब क्वेश्चन में यही पूछा हुआ है, लेकिन आप मुझे ज़रा एक बार कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बता देना कि आपका यहाँ पर sine theta plus cos theta प्लस का वन अपॉन का one minus sine theta plus cos theta. इसकी वैल्यू एटलीस्ट आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो, ठीक है। चलो भाई अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, तो फटाफट से इस क्वेश्चन को सॉल्व करें और ये क्वेश्चन कुछ बढ़िया सा है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को आप एक बार सॉल्व जरूर करना। चलो भाई फटाफट से कर डालो। I hope कि आपने ये वाला क्वेश्चन ट्राई किया होगा एंड अच्छा क्वेश्चन है ये, इसलिए मैंने आपको ट्राई करने के लिए बोला हुआ है। तो जब भी मैं आपसे बोलता हूँ ना कि ये क्वेश्चन ट्राई करो, एक बार खुद से सॉल्व करने की कोशिश करो, तो उसे आप एक बार पॉज करके किया करो, ठीक है। चलो खैर, अब देखो यहाँ पर अगर आप सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ थीटा वाला आपका सीन क्या होगा यहाँ पे। तो अगर आप यहाँ पर थीटा रखते हो कितना, तो यहाँ पर आपका थीटा आना चाहिए, थीटा इक्वल टू आप कितना डाल दोगे यहाँ पर सिक्सटी डिग्री, ठीक है। तो अगर आप theta equal to sixty degree डालते हो ना तो ये कंडीशन आपकी सेटिस्फाई कर जाएगी। एक बार मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ। ये देखो कॉस थीटा में अगर आप कॉस सिक्सटी डिग्री डालोगे तो कितना आ जाएगा भाई, कॉस सिक्सटी डिग्री टू आ जाएगा, ठीक है। कितना आ जाएगा भैया, टू आ जाएगा, सॉरी वन बाई टू आ जाएगा। इसके बाद में वन माइनस साइन थीटा, यानी कि वन माइनस साइन थीटा आपका हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका टू माइनस का रूट थ्री, टू माइनस का रूट थ्री अपॉन का टू। अब ये मैंने सीधा सीधा लिखा हुआ है, ठीक है, एलसीएम ले लेके इसको, और ये आपका प्लस का वन बाई टू अपॉन का वन प्लस का, तो ये आपका हो जाएगा टू प्लस का रूट थ्री अपॉन का टू। क्लियर है? ये मैंने आपको सारी चीज़ें एलसीएम लेके बढ़िया बाकायदा लिख दी हैं। अब यहाँ से आपका ये टू से टू कैंसिल आउट, टू से टू कैंसिल आउट, और अगर मैं इसको लिखना चाहूँ तो ये हो जाएगा आपका two plus root three, LCM ले रहा हूँ अगेन मैं, तो ये हो जाएगा आपका two minus root three a plus b into में टू प्लस का रूट थ्री ए माइनस बी, और ये हो जाएगा आपका a square minus b square, यानी कि फोर माइनस का रूट थ्री का स्क्वायर, तो ये थ्री हो जाएगा। क्लियर है? बात समझ में आई कि नहीं आई, बोलो हाँ। और अगर मैं इसको ऊपर लिखता हूँ तो यहाँ से आपका टू प्लस का रूट थ्री और प्लस में टू माइनस का रूट थ्री, और यहाँ से रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल आउट, और ये आ जाएगा आपका फोर। क्लियर है? और सामने मुझे जो आर एच एस है वहाँ पर भी फोर दिख रहा है, यानी कि अपना जो theta equal to sixty degree है ये रखना बिल्कुल उचित बात है। हम यहाँ पर theta equal to sixty degree ले सकते हैं। क्लियर है? अच्छा, अब आप यहाँ पर एक बात समझना, ये जो मैंने सारी सारी लिखी है, आपको एग्जामिनेशन में इतना कुछ लिखने की कोई ज़रूरत है ही नहीं। क्यों नहीं है भाई? क्योंकि आपको ये सारी की सारी बातें आपके माइंड में हो जानी चाहिए। बहुत ही ईजी सी बात है, ये कोई बड़ा बहुत बड़ा आपको यहाँ पर रॉकेट साइंस तो खेलना नहीं है, ठीक है। बस आपको यहाँ पर आपको देखना है, ऑब्जर्व करना है कि यहाँ पर अगर मैं नीचे से एलसीएम लूँगा तो एलसीएम कितना आ जाएगा। ये एलसीएम आपका आना चाहिए वन माइनस का साइन स्क्वायर थीटा, और वन माइनस का साइन स्क्वायर थीटा कितना होता है भाई, कॉस स्क्वायर थीटा होता है। अगर आप इसको बिना थीटा के रखना चाहो, ठीक है, आपने सोचो आपको अभी नहीं है इतनी ज़्यादा प्रैक्टिस और यहाँ पे आपको थीटा समझ में नहीं आ रहा है क्या रखो, तो वहाँ पर आप बैठ के वहाँ पर अपना गुणा भाग लगा के ये ज़्यादा टाइम वेस्ट मत करने लगना। इसको फटाफट से जो लिखा हुआ है ना उसको अपने दिमाग में सॉल्व करना शुरू कर दिया करो, ठीक है। वन माइनस का साइन स्क्वायर थीटा इसका क्या बनेगा भाई, नीचे एलसीएम बनेगा इस पूरी की पूरी इक्वेशन का, और ये ये होता है आपका किसका, कॉस स्क्वायर थीटा के इक्वल। क्लियर है इतनी सी बात, बोलो हाँ, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ये क्या आ जाएगा कॉस थीटा, और नीचे आ जाएगा आपका कॉस स्क्वायर थीटा, और ऊपर क्या आ जाना चाहिए अब मुझे बताओ जरा, ऊपर आ जाएगा आपका वन प्लस का साइन थीटा और ये हो जाएगा प्लस में आपका वन माइनस का साइन थीटा। क्लियर है? बोलो हाँ, क्लियर है ना सभी को। और यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, तो ये साइन थीटा से साइन थीटा आपका कैंसिल आउट हो जाएगा और ये कॉस थीटा से एक कॉस थीटा चला जाएगा। यहाँ पर आपका आ जाएगा टू अपॉन का cos square theta equal to में टू अपॉन का sorry cos theta equal to में फोर हो जाएगा, टू से कैंसिल आउट हो जाएगा two time, cos theta equal to यहाँ से निकल के आ जाएगा वन बाई टू और यहाँ से आपको पता चल जाएगा थीटा इक्वल टू कितना होना चाहिए भाई, सिक्सटी डिग्री होना चाहिए। तो आपको दोनों तरीके से क्वेश्चंस को जो है टैकल करना आना चाहिए। ये नहीं कि आपको थीटा के चक्कर में पड़े हो तो आप एग्जामिनेशन में थीटा के चक्कर में अपना टाइम वेस्ट करके और आ जाओ, ठीक है। तो इस बात से बचो। ये नहीं है कि कोई कन्वेंशनल मेथड अगर हमें यूज़ नहीं करना है तो हमें नहीं ही करना है। हमेशा ये समझो क्वेश्चन आपसे किस चीज़ की डिमांड कर रहा है, ठीक है ना। क्लियर है मेरी बात, समझ पा रहे हो सभी लोग? तो यहाँ पर अपना फिलहाल theta equal to sixty degree मैंने आपको बता दिया है दोनों तरीके से। अब यहाँ पर अगर हम वैल्यू रखते हैं theta equal to sixty degree की, तो सेक सिक्सटी कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, प्लस में कॉसेक सिक्सटी आपका कितना हो जाएगा, टू बाई रूट थ्री हो जाएगा, प्लस में कॉट सिक्सटी कितना हो जाएगा, वन अपॉन का रूट थ्री हो जाएगा। अगर मैं एलसीएम लेता हूँ तो एलसीएम आ जाएगा आपका रूट थ्री और ये हो जाएगा टू रूट थ्री प्लस का टू प्लस का वन। क्लियर है? इक्वल टू में थ्री प्लस का टू रूट थ्री अपॉन का रूट थ्री। अब आपको पता है अकॉर्डिंग टू कन्वेंशन हम यहाँ पर जो डिनोमिनेटर है उसमें रूट की वैल्यू रखते नहीं है, तो मैं क्या करूँगा, न्यूमरेटर में इंटू रूट थ्री कर दूंगा और डिनोमिनेटर में भी इंटू रूट थ्री कर दूंगा। क्लियर है? एक बार मैं कलर को चेंज करता हूँ सो that आपको चीज़ें यहाँ पर थोड़ी क्लियरली दिख पाएँ। अगर मैं इसमें इंटू करा दूँ तो थ्री प्लस का टू इंटू थ्री कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, अपॉन में आपका ये root three into root three कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। अब यहाँ से अगर आप क्या करोगे, ऊपर से थ्री को कॉमन ले लोगे, कितना ले लोगे भाई, न्यूमरेटर में थ्री को कॉमन ले लिया तो ये हो जाएगा रूट थ्री प्लस का टू और अपॉन में कितना है भाई, थ्री है, तो ये थ्री से थ्री कैंसिल आउट, आंसर कितना आ गया रूट थ्री प्लस का टू, यानी कि ऑप्शन नंबर वन जो है अपना यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई क्या मेरी? बोलो हाँ फटाफट से। अब देखो मेरा जो मेन मोटो होता है ना वो ये होता है कि मैं आपको गिवन टाइम में, अब जितना भी मैं टाइम आपको पढ़ाऊँ उसमें मैं आपको कुछ क्वालिटी टाइम दे पाऊँ, यानी कि मैं वहाँ पर आपको कुछ क्वालिटी कंटेंट दे पाऊँ और उसमें क्या होगा कि मैं आपको कुछ चीज़ें सिखा पाऊँ या फिर कुछ चीज़ें ऐसी दे पाऊँ जो कि बेसिक सी चीज़ें हैं जो बच्चों को नहीं आती हैं वो चीज़ें भी सीख पाएँ। ऐसा नहीं है कि मैं सीधा सीधा आपको ऊपर लेवल की बात करूँ और नीचे वाले बेस लेवल को छोड़ दूँ, ठीक है। तो हम यहाँ पर जादू की बातें करेंगे नहीं ज़्यादा, बस आपको मैं ये करूँगा कि आपको सारी चीज़ें बता दूँगा कैसे कैसे आती हैं और उसका हम किस, किस तरीके से हम उसको ट्रिक। अब मैथ में कोई ट्रिक होती नहीं है मेरे हिसाब से, लेकिन अब खैर चीज़ें बना रखी हैं तो अब यही सही। तो अब आते हैं अपने फटाफट से अगले क्वेश्चन पर। थोड़ी थोड़ी मैं भावनाओं में बह करके इधर उधर की बातें भी कर लेता हूँ तो कोई बात नहीं। ये रहा आपके सामने अगला question, cos square theta minus का sine square theta equal to में है टेन फाइव। क्लियर है, टेन साई, ठीक है ना। तो अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ cos square theta minus sine square theta, ये कितना हो जाएगा, बढ़िया क्वेश्चन है ये, मतलब सीपीओ ने जाते जाते अंतिम क्वेश्चन अच्छा दे ही दिया, कोई बात नहीं। ये देखो अब फटाफट से बड़े ध्यान से देखना, बिल्कुल गौर से बैठना है यहाँ पे, ठीक है।
ये हो जाएगा आपका कॉस टू थीटा और ये इक्वल टू में है किसके, तो टेन स्क्वायर जाई के, ठीक है, टेन स्क्वायर जाई के, क्लियर है। तो अब बात को समझना बड़े ध्यान से, अगर मेरा cos two theta equal to में है टेन स्क्वायर जाई के, यानी ये जो दो ये जो दोनों थीटा है ना, ये अपने अलग अलग हैं। अब बात बड़े ध्यान से आप यहाँ पर देखना, अगर मैं इस थीटा की वैल्यू कितनी डालता हूँ, ज़ीरो डिग्री डालता हूँ, ठीक है। अब देखो यहाँ पर मैं थीटा की वैल्यू ज़ीरो डिग्री या फिर फोर्टी फाइव डिग्री, यही दो वैल्यू डाल सकता हूँ, क्योंकि फोर्टी फाइव डिग्री डालूंगा तो ये अपना कॉस नाइन्टी बन जाएगा, जो हमें कितना दे देगा, ज़ीरो दे देगा। और अगर मैं थीटा ज़ीरो डालूंगा तो ये मुझे कितना दे देगा, कॉस टू थीटा, ये मुझे वन दे देगा, क्लियर है। और यही दो वैल्यूज़ अपनी टेन फाइव के इक्वल हो पाएंगी, क्योंकि अगर मैं यहाँ पर आपका theta equal to thirty degree रखने लगूंगा तो ये हो जाएगा आपका कॉट कॉस सिक्सटी डिग्री, और कॉस सिक्सटी डिग्री की वैल्यू होती है वन बाई टू, और आपके टेन आई में ऐसी कोई भी वैल्यू अपनी वन बाई टू निकल के आ नहीं रही होती है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है मेरी। तो यहाँ पर हमने इसको यहाँ से हटा दिया, क्लियर है। तो यहाँ से हमने किसको रखा, ओनली जीरो डिग्री को और फोर्टी फाइव डिग्री को। तो सबसे पहले मैंने थीटा रखा आपका जीरो डिग्री, तो कॉस थीटा में अगर मैंने थीटा जीरो डिग्री रखा हुआ है तो एक बार मैं जरा कलर चेंज करके दिखाता हूँ, ठीक है। इस तरीके से लिखता हूँ, ये है अपना केस वन, ठीक है, केस वन वाली बात हो रही है, यानी कि थीटा इक्वल टू हम जीरो डिग्री रखते हैं तो हमारा आ जाएगा कॉस जीरो, और कॉस जीरो की वैल्यू कितनी होती है भाई, वन होती है, यानी कि यहाँ पर अपनी वैल्यू वन आ गई किसमें, एल एच एस में, क्लियर है। अब अगर मैं आर एच एस की बात करता हूँ तो आर एच एस में अगर मैं जाई को कितना रखूँ कि मुझे टेन स्क्वायर जाई जो है वो वन मिल जाए, बोलो फटाफट से, यानी कि मुझे जाई कितना रखना पड़ेगा, कितना रखना पड़ेगा, फोर्टी फाइव डिग्री रखना पड़ेगा, क्लियर है, तभी मुझे ये वन मिल पाएगा। अब बात को समझ पा रहे हैं, जब मैंने यहाँ पर जीरो डिग्री रखा तो मुझे यहाँ पर फोर्टी फाइव डिग्री रखना पड़ा, बात को समझ गए। अब इसी तरीके से अगर मैं यहाँ पर थीटा की वैल्यू 45 डिग्री रख देता हूँ तो ये कितना हो जाएगा, कॉस 90 डिग्री। कॉस 90 डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, एक बार मैं कलर को फिर से चेंज करता हूँ, देखें ये है आपका केस नंबर टू। अब देखो यहाँ पर अगर मैंने थीटा आपका रखा 45 डिग्री तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। अब टेन में वैल्यू ज़ीरो कब होती है, जब हमारा जाई किसके इक्वल हो जाए भाई, ये जब हमारा जाई इक्वल टू हो जाए ज़ीरो डिग्री के, क्लियर है। तो जब हमारा थीटा 45 डिग्री है तो जाई ज़ीरो डिग्री है, थीटा अगर ज़ीरो डिग्री है तो जाई 45 डिग्री है। तो आप यहाँ पर बात को समझना बड़े ध्यान से, यानी कि ये दोनों चीज़ें कहीं ना कहीं अपने आ, आ, आपस में क्या हो रही हैं, इंटरचेंज हो रही हैं। यानी कि थीटा इक्वल टू जब 45 डिग्री होगा तब हमारा जाई ज़ीरो डिग्री हो जाएगा, जब हमारा जाई फोर्टी फाइव डिग्री होगा तो थीटा ज़ीरो डिग्री हो जाएगा, ठीक है। अब हम यहाँ पर एक बार ऑप्शंस को चेक करते हैं। ये आपके सामने cos theta into cos xi equal to one, तो ये ये वाली वैल्यू यहाँ पर पॉसिबिलिटी है क्या, नहीं है, क्योंकि आप अगर यहाँ पर कॉस थीटा ज़ीरो रख दोगे या फिर आप अपना कॉस जाई जो है अपना कितना रख दोगे आप, फोर्टी फाइव डिग्री रख दोगे, तो ये वैल्यू आपकी निकल के कितनी आ जाएगी, वन अपॉन का रूट टू आ जाएगी, है ना, और ये वन के इक्वल होती नहीं है, तो ये वाली पॉसिबिलिटी खत्म। अब अगर मैं इसकी बात करता हूँ तो ये वाली पॉसिबिलिटी भी खत्म, मैंने अभी देखा इसकी वैल्यू कितनी आनी चाहिए, वन अपॉन का रूट टू, ना कि रूट टू, तो ये वाली पॉसिबिलिटी भी खत्म। अब अगर मैं सी वाले ऑप्शन की बात करता हूँ, देखो इन दोनों ऑप्शन में आप हो सकता है कंफ्यूज हो जाओ, ठीक है। तो यहाँ पर बड़े ध्यान से देखना, एक बार मैं फिर से आप कौन सा कलर ले लूँ, यहाँ पे वायलेट कलर ले लेता हूँ। देखो अब अगर मैं यहाँ पर कॉस स्क्वायर जाई माइनस का साइन स्क्वायर जाई को देखता हूँ तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, ये अपना कॉस टू जाई के इक्वल हो जाएगा, है ना। किसके इक्वल होगा, ये मैं एक बार सारी चीज़ें यहाँ से हटा रहा हूँ, ठीक है ना, सो that हमारे पास स्पेस हो जाए। देखें अब अगर मैं इसको लिखता हूँ तो ये कितना हो जाएगा अपना कॉस टू जाई, ठीक है, इक्वल टू में cot square theta, cot square theta. अब अगर मैं यहाँ पर आपका जो जाई है ना इसकी वैल्यू जीरो डिग्री डालूंगा तो मुझे पता है थीटा मुझे कितना रखना पड़ेगा, 45 डिग्री, क्लियर है ना। तो यहाँ पर अगर मैंने ज़ीरो डाला तो कॉस ज़ीरो की वैल्यू वन आ गई, और यहाँ पर मैंने 45 डाला तो इसकी वैल्यू भी वन आ गई, यानी कि एक कंडीशन ये वाली तो फॉलो हो गई जब हमारा ये ज़ीरो ज़ीरो, ये अब हमारा ज़ीरो और फोर्टी फाइव वाले केस में। लेकिन अब मैं जाई को फोर्टी फाइव डालता हूँ और कॉस जो अपना कॉट है ना, कॉट ऑफ थीटा, यानी कि थीटा को मैं कितना डालूंगा, अब थीटा को मैं डालूंगा जीरो डिग्री, क्लियर है। तो कॉट जीरो डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, कॉट जीरो डिग्री की वैल्यू होती है इन्फिनिटी, कितनी होती है, इन्फिनिटी होती है, यानी कि not determined होती है। और यहाँ पर जो आपका कॉस नाइन्टी डिग्री आएगा, यानी कि यहाँ पर मैंने theta equal to forty five degree डाला हुआ है, तो कॉस नाइन्टी की वैल्यू अपनी वन होती है, सॉरी जीरो होती है, तो जीरो इक्वल टू इन्फिनिटी होगा क्या, या फिर not determined होगा क्या, नहीं होगा, यानी कि ये वाला ऑप्शन भी आपका गलत हो गया। इसलिए मैंने आपको दो कंडीशन निकलवाई थी, हमेशा ध्यान रखना ये दो कंडीशन आपकी यहाँ पर निकलती हैं, ठीक है, और दोनों कंडीशन ही आपकी सेटिस्फाई होनी चाहिए। तो अपना ये बचा बचाया ऑप्शन है फोर्थ वाला, इसको आप ऐसे भी टिक कर सकते हो, लेकिन मैं आपको पूरी चीज़ें एक बार खोल के दिखा देता हूँ। इसको अगर आप खोल के देखोगे कितना हो जाएगा, ये कॉस स्क्वायर जाई माइनस का साइन स्क्वायर जाई, इसको अगर मैं खोलता हूँ तो कितना आ जाएगा ये अपना कॉस टू थीटा, क्लियर है, कॉस टू जाई, ठीक है, इक्वल टू में क्या हो जाएगा आपका कॉट टेन स्क्वायर थीटा। अब यहाँ पर मैं एक बार क्या करता हूँ, जाई को रखूँगा फोर्टी जीरो डिग्री, तो अपना थीटा में कितना रखना पड़ेगा, फोर्टी फाइव डिग्री रखना पड़ेगा, क्लियर है। इसको अब एक बार रख करके चेकआउट करते हैं। चलो भाई, अब यहाँ पर अगर मैंने ये जीरो डिग्री रखा तो वैल्यू आ गई वन, फोर्टी फाइव डिग्री रखा तो वैल्यू आ गई वन, दोनों इक्वल हो गए, कोई दिक्कत नहीं है। सेकंड वाली कंडीशन चेक करेंगे, यहाँ पर हम फोर्टी फाइव डिग्री रखेंगे और यहाँ पर हम जीरो डिग्री रखेंगे, क्लियर है, समझ में आ रही है मेरी बातें, कोई दिक्कत तो नहीं हो रही किसी को। कॉस 90 डिग्री की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, और यहाँ पर आपका टेन जीरो की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, यानी सेकंड वाली कंडीशन भी अपनी क्या हो गई है, सेटिस्फाई हो गई है। तो यहाँ पर आपका जो फोर्थ वाला ऑप्शन है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा और ये अपना यहाँ पर राइट आंसर होगा, क्लियर है। तो ये वाले कॉन्सेप्ट को आप ध्यान रखना और ये वाली जो रिजल्ट है ना इसको आप बड़े ध्यान से इसको देख के रखना, अपने दिमाग में कहीं ना कहीं फिट कर लेना, स्टोर कर लेना, ठीक है। और इसको अपनी नोटबुक में भी नोट डाउन कर लेना, क्योंकि ये क्वेश्चन अगर आपका आ गया और डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन ये रिपीट हुआ तो आपको बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिल जाएगा टाइम का, क्लियर है, समझ में आ गया सभी को। इस क्वेश्चन को अब मैं हटाता हूँ, अगले क्वेश्चन पर फटाफट से मूव ऑन करते हैं। ये रहा आपके ये रहा आपके सामने अगला क्वेश्चन। अब ये तो अपना कौन सा है अभी हाइट एंड डिस्टेंस का है, एंड I think यहीं पर आपके सारे क्वेश्चन फिनिश हो जाते हैं। तो ये वाले जो हाइट एंड डिस्टेंस वाले क्वेश्चंस हैं वो हम आपकी कल वाली क्लास यानी कि नेक्स्ट वाली क्लास में करेंगे और वहाँ पर हम सारे के सारे हाइट एंड डिस्टेंस क्वेश्चंस को फिनिश कर रहे होंगे, ठीक है ना। तो I hope कि आपको आज का सेशन पसंद आया होगा, एंड I know कुछ बच्चों को दिक्कत होगी, यहाँ पर सेशन छोटा है, लेकिन अब क्या करें भाई, क्वेश्चन ही आपके खत्म हो गए। हाँ भाई, चलो ये क्वेश्चंस आपके फिलहाल फिनिश हो गए हैं। आई होप कि आपने अभी तक के जितने मैंने क्वेश्चंस कराए हैं उन सभी क्वेश्चन को समझा होगा, उनके पीछे जो कॉन्सेप्ट है वो आपको समझ में आ गया होगा। तो सेशन को यहीं पर मैं एंड करूंगा। एंड इसके अलावा मैं आपसे एक बात और बोलना चाहूँगा कि आप इसके अलावा जो आपको डाउट्स आते हैं ना, इसके अलावा आपको करना क्या है ना कि आपके पास जो भी शीट वगैरह हो या फिर आपके पास में जो भी हो, जो भी मटेरियल हो, उसे आप एक बार सॉल्व करें और उन क्वेश्चंस को सॉल्व करने के बाद में आप अपना एक बार लेवल देखना कि आपको अब चीज़ें समझ में आ पा रही हैं। इन सारे जो मैंने आपको कॉन्सेप्ट दिए हुए हैं उनको वहाँ पर आप क्या करेंगे भाई, अप्लाई करेंगे। क्लियर है? चलो खैर अब मैं सेशन को यहीं पर एंड करूँगा। Thank you so much, God bless you all, take care, bye bye.